हाय फूडीज़, तो आज मैं लेके आई हूँ बहुत ही मज़ेदार सी रेसिपी। जी हाँ, मैं लाई हूँ एक झटपट बनाने वाली रेसिपी का premix, जो कि घर घर में बनाई जाती है, सबको बहुत पसंद होती है। जी हाँ, सूजी के halwa का premix. आपको इसमें कुछ नहीं करना है, सिर्फ पाँच मिनट में पानी उबालना है और पाँच मिनट में उसमें डाला, कवर किया, जी हाँ, आपका halwa बनके रेडी हो गया। इतना टेस्टी बनेगा कि आप नॉर्मल halwa बनाना भूल जाओगे। तो ये halwa का premix बना के आप तीन से चार महीने तक फ्रिज में रख सकते हैं। अगर आप बाहर रख रहे हैं तो एक से दो महीने तक। तो चलिए, करना क्या है, आपको मज़ेदार सी halwa की रेसिपी मिल रही है, वो भी premix स्टाइल में, जिसे आप कहीं भी Like आप ट्रैवल कर रहे हैं, अगर आपके बच्चे बाहर हैं, आप आउट ऑफ इंडिया जा रहे हैं, तो इस premix से आप अपने घर जैसा मस्त halwa पाँच मिनट के अंदर बिल्कुल बना सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने दो कप Desi ghee लिया है, Desi ghee में ही premix बनाना है और यहाँ पे मैंने तीन cup suji ली हुई है। अगर आप हलवाई स्टाइल का बहते हुए घी के साथ चाहते हो तो घी की क्वांटिटी बराबर ले लेना जितना कि suji है, बट नहीं, मेरे जो halwa है ये बहुत रिच बनेगा, बट ओवर घी वाला नहीं बनेगा। तो यहाँ पे मैंने घी को गर्म किया, उसके अंदर जो मोटी वाली suji होती है ना, जो आहार वगैरह की जो ब्रांड्स की मिलती है किसी की भी, आप मोटी वाली suji लेंगे तो आपका जो halwa है ना एकदम से खिला खिला बनेगा। तो आप देख रहे हैं कि मैंने हीट को मैं बैलेंस कर पा रही हूँ, तो हायर हीट पे मैंने इसको आ, suji को रोस्ट कर रही हूँ। इसे कहते हैं suji को रोस्ट करना। अब अगर आप नॉर्मल halwa भी बनाते हैं तभी भी यह प्रोसेस तो आपको करना ही होता है। तो इसको प्रोसेस को करने के लिए मैंने घड़ी में देख के कम्प्लीटली टेन मिनट्स लगे हैं। टेन मिनट्स में ये suji जो है एकदम गोल्डन ब्राउन और इक्वली भुन जाएगी। आपको ध्यान क्या रखना है, suji को चलाते रहना है गाइस। अगर इसको आपने छोड़ दिया तो अनइवन suji रोस्ट होगी या कहीं पे आपकी suji जल भी सकती है, तो वो हमें नहीं करना है। तो आप देख रहे हैं जैसे जैसे suji भुन रही है वैसे वैसे और ज़्यादा हल्की हो रही है और बबली बबली सी हो रही है। तो इसी तरह से इसका नेचर होता है कि लाइट होना शुरू कर देती है, तो ये बबल्स आना शुरू हो जाते हैं इसके अंदर। तो अभी पाँच ही मिनट हुए हैं मेरी suji को भूनते हुए और कलर आप देख रहे हैं कि चेंज हो चुका है। इस सूजी के halwa में आपको अलग से कुछ नहीं करना, सिर्फ मिक्स करना है बॉइलिंग वाटर, तीन मिनट के लिए, चार मिनट के लिए स्लो हीट पे कुक करना है और आपका halwa बन के एकदम से रेडी हो जाएगा और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी वाला halwa बन के रेडी होगा। तो देखिए suji जैसे जैसे भुनती जा रही है वैसे वैसे उसका कलर जो है चेंज होता जा रहा है। छः से सात मिनट जैसे ही suji मेरी भुनने स्टार्ट हो जाएगी, सात मिनट मेरे कंप्लीट हो चुके हैं। तो अब मैं क्या करूँगी, क्योंकि ये देखिए कलर और बहुत लाइट हो चुकी है suji. अब इसके बाद मैं इसमें करने वाली हूँ अपना नेक्स्ट स्टेप। नेक्स्ट स्टेप क्या है मेरा, कि suji जैसे ही लाइक सेवेंटी परसेंट कुक हो चुकी है, सेवेंटी परसेंट कुक होने के बाद ये देखिए कलर इसका कैसा हो गया, एकदम से पिंक पिंक सा होना शुरू हो गया है। मैं यहाँ पे आधा कप तक डाली हूँ कैशू नट्स, मतलब काजू। अगर आप डालना चाहें तो डालें, कम ज़्यादा भी कर सकते हैं, क्योंकि काजू को भुनने में बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, तो बहुत ज़्यादा पहले से डालेंगे तो काजू जल जाएंगे। और साथ के साथ जैसे एक या दो मिनट मैंने काजू को डाला, उसके बाद दो मिनट के बाद मैंने इसमें बादाम डाला। टोटल दो से तीन मिनट में ये काजू बादाम रोस्ट हो जाएंगे। उतने में ही हमारे जो है दस मिनट हो जाएंगे हमारी suji भी। ये तो देखिए suji का कलर देख सकते हो, नट्स मेरे रोस्ट हो चुके हैं। और साथ में मैंने यहाँ पे क्या किया था, मैं मेरा वीडियो उसका कट गया है, मैंने यहाँ पे किशमिश भी डाली थी। तो हाफ कप मैं किशमिश सबसे लास्ट में डाली है, जैसे ही मैंने गैस स्विच ऑफ कर दिया है, मैंने kesar डाला है और किशमिश डाली है। किशमिश को भूनना नहीं है। यहाँ पे मैंने घर का बना हुआ इलायची का पाउडर डाला है, दो चम्मच तक आप डाल सकते हैं, जिससे कि आपके halwa का फ्लेवर जब ना मज़ेदार सा हो। ये halwa जो बना के ना मैं जो premix बना के रख रही हूँ, तो मेरा बेटा जाता है बाहर या मेरी बेटी बाहर रहती है, सुबह ब्रेकफास्ट में कुछ मीठा खाने का मन करता है कई बार सॉल्टी स्नैक्स के साथ, तो ये बहुत काम आएगा, मतलब बिना सोचे आप बना सकते हो। तो ये देखिए ऐसे कलर की जब तक suji नहीं बनेगी तब तक आपको भूनना है। तो दस मिनट में ये काम हो गया। suji मेरी ठंडी हो चुकी है। अब मैं जो है चीनी, क्योंकि मैंने जितनी suji ली है, अगर आपको एक अच्छा मीठा चाहिए तो उतनी ही चीनी डालना है। मैंने यहाँ पे तीन cup suji में ढाई cup चीनी डाली है, थोड़ा सा कम मीठा, मतलब परफेक्ट मीठा है, लेकिन एकदम ज़्यादा वाला मीठा चाहिए ट्रेडिशनली तो आप तीन cup suji के अंदर तीन cup चीनी, Like मैं आपको ग्राम में बता दूँ, पाँच सौ ग्राम suji है और चार सौ ग्राम घी है और आपकी जो है 500 ग्राम ही आपकी चीनी है। और ग्राम्स में देखा जाए तो ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। तो ये देखिए ठंडा होने के बाद ये premix कैसा लग रहा है, एकदम मज़ेदार सा लग रहा है। आप इसे बाहर भी रखो एक दो महीने कुछ नहीं होगा। मैंने यहाँ बॉक्स में स्टोर किया है। और अब मैं इसका आपको halwa बनाना भी बताना पड़ेगा ना कि बिना ऐसे कैसे पता चलेगा। तो एक cup मैंने पानी डाला है यहाँ पे, आप देख रहे हैं एक cup पानी में मैंने एक cup डाली है अपनी जो suji halwa की premix को एक cup ही डाला है। और डालने के बाद आपको मतलब बराबर बराबर लेना है, जितना पानी उतना ही premix. Halwa बनाने की रेसिपी में रेशो अलग होता है, बट premix में रहेगा अलग। तो जितना पानी उतना premix, मतलब एक cup तो एक cup, दोनों चीज़ें। अब देखिए मैंने आप यहाँ पे क्या किया, बॉयल हो रहा है तो दो से तीन मिनट को ना मीडियम हीट पे इसको कवर करके रख दिया है। कवर करने के बाद जो suji ना एकदम से जो बॉयल होना शुरू करेगी, चीनी मेल्ट होना शुरू करेगी, तो ये जो halwa है ना एकदम से मस्त वाला एकदम से ब्लूम करेगा और बहुत ज़्यादा टेस्टी होगा। तो इस तरह से आप देख रहे हैं कि halwa जो है एकदम से फूलने लगा है। गाइज़ ये रेसिपी बहुत ही नई है, मेरे माइंड में आई और मैंने इसको क्रिएट किया और बहुत अच्छा रिजल्ट आया है।
आपको अगर ये रेसिपी अच्छी लग रही हो तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएँ। बाकी अपनी फ्रेंड्स फैमिली के साथ ज़रूर शेयर करें, क्योंकि बहुत बार ऐसा होता है कि halwa सबको खाना पसंद है, बट मस्त वाला halwa कोई बना नहीं पाता। तो इस premix से तो मतलब है कि पाँच साल का बच्चा भी आसानी से बना सकता है। तो ये देखिए halwa बन चुका है। अगर आपको पंजाबी स्टाइल का थोड़ा पतला वाला halwa चाहिए तो आप एक कप premix के अंदर डेढ़ कप पानी डालेंगे, ठीक है। मुझे इस तरह के halwa की कंसिस्टेंसी पसंद है तो मैंने बराबर कर डाला। तो ये थोड़े से रेशो आप चेंज कर सकते हैं, क्योंकि halwa कोई बहुत पतला खाता है, कोई बहुत बिखर बिखरा बिखरा सा खाता है, तो उस हिसाब से आप थोड़ा सा चेंज कर सकते हैं। और ये देखिए मेरा halwa बन गया है, एकदम से बिल्कुल चिपक नहीं रहा है, बहुत ज़्यादा टेस्टी बना है। घी भी बिल्कुल प्रॉपर है, मुझे इससे ज़्यादा घी की ज़रूरत नहीं थी। अगर आपको डालना हो तो ऊपर से भी एक दो चम्मच डाल सकते हैं गाइस। और ये देखिए विद नट्स के साथ, विद फ्लेवर्स के साथ ये हमारा जो है halwa सिर्फ सिर्फ तीन से चार मिनट के बन अंदर बन के रेडी हो गया। आपको कोई भी डिब्बा नहीं निकालना, बस premix का बॉक्स निकाला जी, बॉईल किया जी, halwa बन के रेडी हो गया। तो आप अगर कहीं बाहर जा रहे हैं तभी भी ये premix को कैरी कर सकते हैं, आउट ऑफ इंडिया जा रहे हैं या आपके बच्चे कहीं बाहर रहते हैं तो उनको ये premix बना के दीजिए, वो बड़ा खुश होंगे, क्योंकि ये जो ओकेजनली ही घर में बनता है तो ऐसे खाने को मिलता नहीं है। आप इसे पूरी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। तो मेरा halwa बनके रेडी है, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट, बहुत ज़्यादा माउथ मेल्टिंग है। और ये रेसिपी आपको कैसी लगी मुझे ज़रूर बताएं कमेंट करके। और इसी तरह के अच्छे अच्छे premix की रेसिपी जो आप घर पे बना के अपने काम को इजी कर सकते हैं, मैं लेके आने वाली हूँ बहुत जल्दी। तो ये देखिए एक साइनी सा halwa तैयार है। थोड़े से नट्स मैंने डाल दिए हैं, आप चाहें तो ज़रूरत नहीं है क्योंकि ऑलरेडी हमारे premix में काफ़ी सारे नट्स पड़े हैं, काफ़ी सारे फ्लेवर भी ऐड हुए हैं। तो गाइज़ ये जो halwa premix आपको कैसा लगा, आपके कमेंट्स का मुझसे बहुत ही ज़्यादा बेसब्री से वेट है। तो halwa देख के मैं इसे बिल्कुल कंट्रोल नहीं होता है, मैं बता नहीं सकती हूँ। इसको खाने के बाद जो फील आता है ना, बहुत ज़्यादा अमेजिंग सा, I love like my style halwa. तो आप इस रेसिपी को ट्राई करो और जल्दी से मुझे फीडबैक देना कि आपको ये कैसा लगा। मैं यहाँ बॉक्स में आ, कवर करके रख रही हूँ और आप सोचिए कि इसको ना आप आठ से दस बार halwa बना सकते हो चार लोगों के लिए। इतना सारा ये premix हमारा बन के रेडी हुआ है। तो इसको आप चाहें तो बाहर भी रख सकते हैं क्योंकि Desi ghee में है तो ख़राब होने का कोई चांस नहीं है बहुत जल्दी, बट लंबे समय के लिए मतलब छः महीने तक के लिए भी आप फ्रिज के अंदर भी स्टोर कर सकते हैं। Thank you for watching.